36 गड़ में इस साल हाथियों ने खुब उत्पात मचाया है। प्रदेश के कई जिलों में हाथियों के उत्पास से लोग बेहत परसान हुए हैं। कभी किसानों के फसल नुकसान हुई हैं तो कई बार लोगों की जान भी चली गई। जस्पुर जिला, अंबिकापुर जिला में हाथियों ने ग्रामणों के घर तोड़ डाले। ऐसे बहुत सारे घटना इस साल हाथियों के वज़ा से हो चुके हैं। अब एक वीडियो आया है बालोजिला के गुरू छेतर से जहां सड़क पारकने के दौरान हाथियों ने लोगों को खुट रहाया। लोग सड़क पर गाड़ी छोड़कर दूर खड़े हो गए। सड़क पर खड़े गाड़ियों को हाथि ने नुक्षान पहुचा दिया। वणिभाग के और से लगाता लोगों से अपिल किया रहा है कि जंगली हाथि देखने के बाद उनके नजदीक न जाया करें। फिर भी लोग वीडियो बनाने के चक्कर में हाथियों के काफी नदिक चले जाते हैं और दुरगटना का सिकार भी हो रहे हैं। बालवजिला में भी वनिभाग द्वारा लोगों को बार-बार हाथियों से दूर रहने के अपिल किया जाता रहा है। वन्चेत्र के गावगा में मुनादी भी किया गया है। फिर भी लोग हाथियों को देखकर लापारवाही कर रहे हैं। पुखुला रहे रहे हैं। भी वनिभाग देखता है। अजच कुचारीयों देख भी व्यूंद शाय। बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब्च बड़ी न्यूज चैनल 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूड़ने का